हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे प्यारे से छोटे से यूट्यूब चैनल जिसका नाम है New Indian era. और आज हम पढ़ेंगे यहाँ पे अपने living world chapter number 1 biology का सेकंड वाला लेक्चर। लेक्चर नंबर 1 ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है, ऊपर आई की बटन आपको आ रही होगी, प्लीज वहां पे जा करके आप लोग उस लेक्चर को वॉच कर लो। और ये वाली वीडियो में बहुत छोटी सी होगी और बहुत ही आसान टॉपिक रहने वाला है। कल हम लोगों ने पढ़ा था कि अपना टैक्सोनॉमिकल एड्स कैसे होता है और उसके कितने सारे टाइप्स हैं, like herbaria, botanical garden, museum, biodiversity park. What is taxonomical aids, exam में आता है फॉर 1 मार्क्स डेफिनेशन। तो टैक्सोनॉमिकल एड्स क्या है पता है ना, कि जो इन्फॉर्मेशन जहां से कलेक्ट होती है, for the identification, for the research, जो इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए होती है अबाउट the organism, जो वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिज्म हमारे अवेलेबल हैं उनकी इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए होती है। कल मैंने एग्जाम्पल भी दिया था इसके पहले वाले लेक्चर में। इसके पहले वाले लेक्चर में मैंने एक एग्जाम्पल भी दिया था कि जैसे कि अगर आपकी मॉम ने बोल दिया कि जाओ भाई ऐसे ऑर्गेनिज्म को लेके आओ जो चार पैरों से चलता हो, ब्राउन कलर का हो, उसके ऊपर ब्लैक ब्लैक लाइनें हो, तो वो ऑर्गेनिज्म होगा टाइगर। आप तो यही सोचोगे ना कि टाइगर है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन जो आपकी मॉम ने आपको बताई यही है टैक्सोनॉमिकल एड्स, कि किसी भी ऑर्गेनिज्म के बारे में रिसर्च करना, किसी भी ऑर्गेनिज्म के बारे में आइडेंटिफिकेशन और उसके बारे में proper extensive research for identification and for the sample, ये जो इन्फॉर्मेशन है ना यही है टैक्सोनॉमिकल एड्स। तो आपको ये मिलेगी कहाँ? तो आपको मिलेगी वेरियस टाइप्स ऑफ हर्बेरिया में। हर्बेरिया में बनाए जाते हैं, आप घूमने कभी गए रहोगे तो आपको पता होगा। बोटेनिकल गार्डन्स बनाए जाते हैं, म्यूजियम बनाई जाती है, बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाए जाते हैं। तो यही आज सारे के सारे इन चारों चीजों के बारे में आज हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। Let's begin. पहला है हर्बेरियम, ठीक है। पहला क्या है हमारा? हर्बेरियम है। अब जरा यहाँ पे ध्यान दो अच्छे से। अच्छा, एक क्वेश्चन पहले स्टार्ट करने से पहले आप लोग मुझे जरा बताना, ये सेकंड वो पहला वाला तो ऐसे ही है, ये सेकंड वाला बताना। अगर मान लो आप मुझे बताना कि कौन लिविंग ऑर्गेनिज्म है, कौन नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है। मैं अभी ग्रोथ कर रहा हूँ, डेवलपमेंट कर रहा हूँ, तो मेरी बॉडी भी ग्रोथ कर रही है, तो मैं हूँ एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है। बट कोई एक ऐसा इंसान जिसका ब्रेन डेड हो गया हो, ब्रेन डेड जिसे कहती हैं, ब्रेन डेड मतलब उसकी दिमाग मर गया हो उसको नहीं, ब्रेन डेड उसे कहते हैं जो जिंदा तो है बट अनकॉन्शियस बैठा हुआ है, अधमरा पड़ा है <laughs> जिसको अपनी भाषा में अधमरा कहते हैं, ठीक है। तो nowadays patients are declared brain dead and are on life support, they do not show any signs of self consciousness. मतलब जो एकदम बेहोश होते हैं, जो ऐसे बैठे होते हैं, उनको कोई दुनिया से फर्क नहीं पड़ता, यार मार ले 10 झापड़ मार ले 20 झापड़, उनका ब्रेन अनकॉन्शियस है। तो क्या तुम ऐसे लोगों को लिविंग ऑर्गेनिज्म कहोगे?
तो यार किसी के भी अनकॉन्शियसनेस या किसी के भी ब्रेन डेड होने से कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अगर बॉडी का इनसाइड ग्रोथ और मेटाबॉलिज्म अगर हो रहा है बॉडी में, तो वो इंसान लिविंग ऑर्गेनिज्म कहलाएगा। तो यस, वो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ही होगा। बस यही एक क्वेश्चन था ऐसे do you know में, थिंक अबाउट it में दिया तो मैंने आपको दिखा दिया। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हर्बेरियम की। What is herbarium? Herbarium एक बहुत ही अच्छा टूल है टैक्सोनॉमिक स्टडीज के लिए। टूल मतलब क्यों कह रहे हो? देखो, हमें टैक्सोनॉमिकल एड मतलब है कि इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना। तो अगर हम ऐसे ढूंढेंगे तो हमको कितनी इंफॉर्मेशन मिलेगी यार, हमको ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगी ही नहीं। तो अगर हम हर्बेरियम चले जाएंगे जहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे साइंटिस्टों ने उसको करके रखा है, तो हमको अच्छी खासी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी ना। Suppose I am a researcher and I want some information about some different organisms, तो क्या मैं जंगल में ढूंढने जाऊंगा उस ऑर्गेनिज्म को? तो मैं हर्बेरियम चला जाऊंगा ना, तो मुझे वो इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, क्योंकि वहां पे पहले से ही बहुत सारे लोगों ने किसी ऑर्गेनिज्म की इंफॉर्मेशन को निकाल के रख दिया है। तो हर्बेरियम एक वैसी चीज है जहां पे हम सारी इंफॉर्मेशन को रख देते हैं। तो ये एक बहुत इफेक्टिव टूल है टैक्सोनॉमिक स्टडीज के लिए। What is herbarium? What is its definition? तो herbarium is essentially a dried plant specimen that pressed, treated, mounted on the standard size sheet in order to preserve it. For example, सुनना ध्यान से, एक हमने शीट बनाया, पेपर की ही शीट बनाते हैं या किसी और चीज़ की शीट बनाते हैं, आपको ये और अच्छे से समझेगा अगर आप घूमने जाओ किसी हर्बेरियम पार्क में तब। तो एक शीट बनाते हैं। अब मान लो कोई प्लांट है छोटा सा, हमें उस प्लांट के बारे में स्टडी करनी है, तो अब हम उस प्लांट को बार बार जंगल में या कहीं और ढूंढ तो नहीं सकते। तो हमने क्या किया, उस प्लांट को उठाया और उसको हमने प्रॉपर तरीके से प्रेस किया। प्रेस मतलब वो इस्त्री नहीं किया, प्रेस मतलब उसको प्रॉपर तरीके से साइज में लेके आया, जो हमारी शीट है उस शीट के साइज का लेके आया, उसको माउंट किया, उसको सुखाया। सुखाने के बाद हमारा प्लांट हमेशा के लिए प्रिजर्व हो जाएगा, तो हम उसको शीट में रख देंगे और अब वो लाइफ टाइम के लिए है। अगर कोई घूमने आएगा हर्बेरियम में तो वो देख लेगा कि हाँ इस तरीके का प्लांट होता है और ये है। तो अगर उस प्लांट के, तो प्लांट तो देख लोगे तो उसकी इंफॉर्मेशन भी लिखनी पड़ेगी ना, कि आप असिस्टेंट थोड़ी रखोगे कि हाँ बेटा देखो ये प्लांट होता है, ऐसे थोड़ी होगा। तो इसीलिए क्या करते हैं कि उसी शीट के नीचे, उसी शीट में लेबल इंक्लूड कर देते हैं, यानी डेट, प्लेस ऑफ कलेक्शन की कहाँ से उस फ्लावर को या उस कहाँ से उस प्लांट को कलेक्ट किया था, उसकी डेट क्या है, और उसकी इंफॉर्मेशन लाइक किस क्लासिफिकेशन के अंदर आता है, लाइक एंजियोस्पर्मिक है कि जिम्नोस्पर्मिक है कि फ्लावरिंग प्लांट है या फिर टेरिडोफाइटा है, ब्रायोफाइटा है, कौन है, और उसकी सारी इंफॉर्मेशन वहां पे हम स्टोर कर देते हैं। यानी कि ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन क्या होती है, लेबल होती है उसी शीट के राइट कॉर्नर में। आप जब हर्बेरियम में जाओगे तो वहां पे आपको एक शीट मिलेंगी बहुत सारी, और उनमें बहुत सारे प्लांट सुखा के माउंटेड करके उसमें रखे होंगे प्रिजर्व करके, और उसी के शीट के राइट कॉर्नर में आपको उसकी इंफॉर्मेशन लिखी हुई मिलेगी।
तो उस इंफॉर्मेशन को लेबल कहते हैं, लेबल। समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ। और जो शीट है वो शीट एक पेपर का होता है, किसी और चीज़ का भी हो सकता है, वो तो जाने के बाद ही समझेगा कि किस चीज़ से बना है, लकड़ी का बना है, कैसे बना है वो शीट। समझा what is herbarium? तो हर एक प्लांट की इंफॉर्मेशन, हर रेयर प्लांट की भी इंफॉर्मेशन हमें हर्बेरियम में मिल जाती है। आप फॉर अ सैंपल आप यहाँ पे देख सकते हो, देखो एक ये हमारा प्लांट है और देखो कैसे इसको शीट ऑफ पेपर में एक इसको कैसे देखो सुखा के माउंट करके इस प्लांट की पत्तियां, आपने कभी प्लांट की पत्तियों को सुखाया है? लीफ को, हरी लीफ को सुखा दोगे एक पेपर के अंदर रख के सुखा दोगे उसको, तो भी वो वैसे ही रहता है, बस वो पत्ती सूखी पत्ती बन जाती है बस, और कुछ नहीं होता उससे। तो वैसे ही हमारी जो यहाँ पे पत्तियां होती है उसको सुखा दोगे, माउंटेड कर दोगे, प्रेस कर दोगे और आपका पूरा काम बन जाएगा। और राइट कॉर्नर में उसकी इंफॉर्मेशन लिख दोगे बस, और कुछ नहीं। तो ऐसे हर्बेरियम में आपको चीजें मिल जाती हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं बॉटेनिकल गार्डन की तरफ कि exactly what is the meaning of botanical gardens. जैसे हर्बेरियम का जो काम है कि टैक्सोनॉमिकल इंफॉर्मेशन देता है हर एक प्लांट के बारे में, वैसे ही बॉटेनिकल गार्डन्स भी बनाए गए हैं जहां पे लोग जाके सारे इंफॉर्मेशन को गार्डन से प्लांट की उठा सकते हैं। तो what is botanical garden, इसकी डेफिनेशन आपको बतानी पड़ेगी मुझे। यहाँ देखो, these are the places. आपको देखो बॉटेनिकल गार्डन के दो फायदे हैं। एक तो हम जैसे, अगर मैं सपोज रिसर्चर हूँ, तो हम जैसे रिसर्चर हम जाके किसी भी प्लांट की इंफॉर्मेशन, जो क्रूशियल इंफॉर्मेशन होती है, उस इंफॉर्मेशन को हम किसी भी प्लांट की कलेक्ट कर सकते हैं। बट आपके लिए क्या है, वो एक गार्डन है जहां आप जाके घूमते हो, बैठते हो, बस वो आपके लिए नॉर्मल है। कॉमन मैन के लिए वो नॉर्मल है, बट रिसर्चर के लिए वो इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो वो दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया जाता है। अब जैसे Mumbai में नेशनल पार्क है, तो ये बहुत ही अच्छा बोटेनिकल गार्डन है, हम लोग गए हैं वहाँ पे, बहुत अच्छा है, बट अजीब सा है यार, इतना सारा खंडहर जंगल है, वहाँ घूमने लायक अब कुछ बचा नहीं है, ठीक है। तो बोटेनिकल गार्डन की अगर बात करें तो these are the places where plants of a different different varieties are collected and from different parts, collected from the different different situation and different parts from the world, दुनिया से, are grown scientifically and systematically in vivo manner. In vivo मतलब खुले environment में या फिर inside something। देखो मान लो अगर अमेरिका में कोई प्लांट होता है तो उसकी सैंपल को मैं उठा के लाया और उसको अपने घर के अंदर टिश्यू कल्चरिंग करके, आपने पढ़ा होगा ना, टिश्यू कल्चरिंग करके उस प्लांट को इन वीवो यानी घर के अंदर ही बाहर का एनवायरनमेंट देके उसको डेवलप कराया, इसे कहते हैं इन वीवो। बाहर के किसी प्लांट को घर के अंदर ही रख के उसको डेवलप कराओ, बाहर का एनवायरनमेंट घर के अंदर ही दे दो और वो डेवलप हो जाए अपने तरीके से। अगर ऐसे बाहर लगा दूंगा तो वो अपने तरीके से बढ़ेगा, लेकिन नहीं, हमको अपने तरीके से उसको बड़ा करना है। तो फिर हमको सारा बाहर का एनवायरनमेंट उसको प्रोवाइड करना पड़ेगा और फिर इन वीवो यानी घर के अंदर उसको डेवलप कराना पड़ेगा, या एक्सटर्नली मतलब ऐसा सिस्टम बना करके, ठीक है। ऐसा आपको समझना है। अब घर के अंदर कह रहा हूँ मतलब घर नहीं होता, वहां पे पूरा सिस्टम बनाया जाता है टिश्यू कल्चरिंग के लिए रियलिटी में, ठीक है। तो समझना आपको, ठीक है। तो हम उसको डेवलप कराते हैं और डेवलप करा के फिर हम उसको उस प्लांट को लगा के और दूसरे जगह लगा देते हैं और वहीं वो प्लांट बड़ा हो जाता है।
तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी वाले दूसरे देशों से हम लोग कलेक्ट करते हैं अलग अलग सैंपल को और एक गार्डन बनाते हैं। उस गार्डन में सारे प्लांट को बड़ा कर करके इन वीवो ग्रोथ करा के और उसको लगाते जाते हैं और एक गार्डन बन जाता है और उसी को कहते हैं बोटेनिकल गार्डन। अब ऐसे गार्डन्स के अंदर जो भी प्लांट होते हैं उन प्लांट की इंफॉर्मेशन हम वहीं पे लिख देते हैं। आपको एक बहुत ही फेमस बोटेनिकल गार्डन आपको मिल जाएगा जिसका नाम है, यहाँ पे आपको नाम तो नहीं पता है किसी भी बोटेनिकल गार्डन का, बट एक ऐसा बोटेनिकल गार्डन है जहाँ पे बहुत बड़ा बनियान ट्री है, करीबन 250 साल पुराना एक बनियान ट्री, पीपल का पेड़। तो ये 250 साल पुराना बोटेनिकल गार्डन आपको यहाँ पे बोटेनिकल गार्डन के अंदर एक प्लांट मिलेगा। इतना बड़ा प्लांट है यार कि ये अकेला एक प्लांट एक गार्डन को कैरी करता है। मतलब देखो यहाँ पे आपको इसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी, आपको यहाँ पे अगर हल्का सा दिख रहा होगा, देखो अबाउट 1.5 हेक्टेयर की जमीन में ये एक अकेला प्लांट फैला हुआ है। आप देख सकते हो कि कैसा है ये प्लांट। देखो यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हो, देखो ये प्लांट का एक रूट है, फिर उसका यहाँ पे देखो झाड़ है और देखो यहाँ पे दूसरा निकला हुआ है। आपको पता है ना कैसे ये बनियान ट्री होते हैं, इधर से निकल के अंदर जाते हैं, फिर जमीन से दूसरे निकलते हैं। <laughs> वो एवेंजर मूवी जैसा। तो इधर से निकलेंगे फिर ऐसे ऐसे, फिर मतलब एक घर जैसा पूरा प्लांट है। मतलब इस प्लांट की ही टैप रूट्स बाहर निकल निकल के और बड़ा सा एकदम बना दिया है। जस्ट सर्च it और सर्च it on YouTube और Google, आपको पता चलेगा। तो ये ऐसे देखो पूरा यहाँ तक, देखो पूरा यहाँ तक पूरा एकदम फैला हुआ है, पूरा ये गार्डन ही गार्डन, मतलब एक ही गार्डन में एक ही प्लांट है ऐसा लगता है मुझे, बट देखने तो मैं नहीं गया हूँ। ठीक है, जैसे कि देखो ये एक इसका एक रूट है, ऊपर ऊपर से, फिर नीचे से भी है, फिर ऊपर से एक छतरी जैसा छाया हुआ है, ऊपर से ऐसा लगेगा कि घर बनाया है, पूरा एक प्लांट घर जैसा है, समझा। एक खंबे खंबे भी उसी प्लांट के नीचे के रूट बाहर निकले हैं और ऊपर से भी छाया हुआ है, ऐसा है। ऐसा ही तो फिलहाल पीपल का पेड़ होता ही है ना। ठीक है, तो ये आपको समझना है। तो ये 250 साल पुराने से भी ज्यादा बड़ा प्लांट है। तो ये बोटेनिकल गार्डन के अंदर रखा गया। अब इसकी इंफॉर्मेशन अगर लेनी है, देखो हमने यहाँ पे लिख रखा है सब। तो ये बोटेनिकल गार्डन में ये इंफॉर्मेशन एक रिसर्चर के लिए बहुत इंफॉर्मेशन होती है। तो ये टैक्सोनॉमिकल एड हो गया। तो ये बोटेनिकल गार्डन के अंदर इस तरीके से हम सब कुछ कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं म्यूजियम की तरफ। कभी म्यूजियम में गए हो? हर्बेरियम में या एक्वामेरियम में? नहीं, पानी वाला म्यूजियम होता है, बहुत कुछ म्यूजियम होते हैं। म्यूजियम में क्या होता है कि बहुत सारे, एक ऐसा प्लेस है म्यूजियम जहां पे collection of preserved plants and animal specimen are kept. यानी कि कुछ स्पेसिमेन, what is specimen? मान लो एक फ्रॉग है, आपके स्कूल में फ्रॉग का स्पेसिमेन जरूर मिला होगा। तो एक मान लो फ्रॉग है, उस फ्रॉग को उठाया और ग्लास, एक कांच की बॉटल होगी और उस बॉटल के अंदर पानी भरा होगा, पानी नहीं होता, वो कौन सा केमिकल आगे बताऊंगा। तो वो केमिकल रखते हैं और उसी केमिकल के अंदर फ्रॉग को डाल देते हैं, मार के उसको, और उसकी बॉडी को वैसे ही रख देते हैं। तो 10 साल बाद भी उसकी बॉडी वैसी ही रहती है, हालांकि वो डेथ रहे, उसकी डेड रहेगा वो एनिमल जो भी फ्रॉग है। बट आप कभी भी अगर घूमने आओगे तो आप देख सकते हो ना कि हाँ ये फ्रॉग का स्पेसिमेन है और ये ऐसे होता है।
अब क्या अगर आपको इस वक्त फ्रॉग देखना है तो अब इस वक्त आपको फ्रॉग थोड़ी मिलेंगे देखने के लिए, तो फ्रॉग का स्पेसिमेन रख देते हैं इन्हीं किसी म्यूजियम में। समझा फ्रॉग क्या होता है, मतलब क्या होता है म्यूजियम? तो म्यूजियम एक ऐसा प्लेस है जहां पे बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स को, उनके स्पेसिमेन को, उनकी मरी हुई बॉडी को प्रिजर्व करके रख दिया जाता है म्यूजियम के अंदर, और आप जाके उसकी रिसर्च कर सकते हो। समझा? तो म्यूजियम के अंदर बहुत सारे अलग अलग स्पेसिमेन को प्रिजर्व करके रख देते हैं। तो प्रिजर्व, अगर आप बताओ किसी की अगर मरी हुई बॉडी को आप ऐसे रखोगे तो वो गंध मारने लगेगी, बास मारने लगेगी। तो उसको प्रिजर्व करने के लिए लिक्विड मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं। तो और उस लिक्विड मटेरियल में जानते हो कौन सा केमिकल होता है? उसका नाम है formalin. Exactly what is the meaning of formalin? तो फॉर्मालिन जो होता है ये 10% टू 40% ऑफ फॉर्मल्डिहाइड कहलाता है। What is formaldehyde? You already studied in the chapter number 9 carbon compound class 10th science 1, that is aldehyde. What is aldehyde? Bond C double bond O bond H. आपने ये फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड का पढ़ा होगा। तो उसी में से जो हमारा एल्डिहाइड है, ये देखो ये एल्डिहाइड है और इसके बगल में H लगा दो, this is the formaldehyde. तो यहाँ पे 40% फॉर्माल्डिहाइड और 10% मतलब 10 to 40% formaldehyde और बाकी पानी होता है, वाटर। तो यही होता है फॉर्मालिन। इसी के अंदर सभी की बॉडियों को प्रिजर्व करते हैं, जिससे कि वो बॉडी बास भी नहीं मारती और प्रॉपर तरीके से रहती भी है। तो इसी के अंदर हम लोग प्रिजर्व करते हैं म्यूजियम में। ये एग्जाम में क्वेश्चन एमसीक्यू में पूछ सकते हैं। वो जो जार होता है, जार नहीं कि जार जो ग्लास होती है ना, ग्लास की बॉटल, वो जो जार होती है, वो जार में लेबलिंग देखो आप मान लो एक बॉटल है, मान लो suppose that this is the bottle और इसके ये कवर है फिलहाल, बट ये बॉटल है, इसके अंदर आपने किसी फ्रॉक को रख दिया पानी के अंदर, तो इसी जार के बाहर एक कागज लगा देते हैं, पेपर, और पेपर में लिख देते हैं कि this is the frog, ये फ्रॉक को यहाँ से हमने कलेक्ट किया था, ये इस लेवल के अंदर आता है, इसका ऐसा क्लासिफिकेशन है, ये इस दुनिया का है, इस जगह का है, समझा। तो उसी जार के ऊपर हम सब लेबलिंग कर देते हैं, वहीं पे हम लेबल कर देते हैं और इससे हमें फायदा होता है ये टैक्सोनॉमिकल एड्स के फॉर्म में। अगर मैं कभी किसी जानवर के बारे में ढूंढने आया तो मैं किसी भी म्यूजियम में घुस के और उसके इन्फॉर्मेशन को देख सकता हूँ कि हाँ ये जानवर ऐसे होता था या ऐसे है। ऐसे आपने देखा होगा म्यूजियम में, इंग्लैंड में एक बहुत बड़ा म्यूजियम है जहाँ पे डायनासोर के बड़े बड़े स्केलेटन भी रखे हुए हैं। तो ये सब हम कुछ जान सकते हैं, वहाँ पे लेबलिंग की होती है और हम पढ़ लेते हैं तो हम जान जाते हैं वो जानवर के बारे में। कभी जाओ म्यूजियम घूमने तब समझेगा। अगर मान लो कोई बड़े बड़े बर्ड्स हैं, लाइक बड़े बिग बर्ड्स एंड मैमल्स, तो इनको कैसे प्रिजर्व करते होंगे? तो इनको प्रिजर्व करने के लिए हम इनको पहले स्टफ करते हैं। स्टफ, मान लो कोई पक्षी है, बर्ड है, तो उसको हम पहले सुखा, उसकी बॉडी को सुखा देते हैं, है ना, मतलब धूप में या हीट दे के सुखा देते हैं, उसकी चमड़ी स्किन को पूरा सुखा देते हैं। सुखाना, इमेजिन करो ना, जब हम हमारी बॉडी को सुखा दिया जाएगा तो हम कैसे होंगे, है ना, उसको स्टफ कर देते हैं। और इसी टेक्निक को हम टैक्सीडर्मी कहते हैं, यानी हमारी स्किन को सुखा दिया जाता है।
और फिर हम रख देते हैं। वो कभी सूखा मच्छी आती है ना, सूखा मच्छी कभी देखा रहेगा ना, मैं तो vegetarian, I don't know, market में मैंने देखी है। वो सूखा मच्छी कैसे रहती है, मच्छी को सुखाया जाता है उसकी बॉडी को, वही है टैक्सीडर्मी। समझा अच्छे से, टैक्सीडर्मी। तो ये कहलाती है टैक्सीडर्मी, जहाँ पे बड़े बड़े ऑर्गेनिजम्स और एनिमल्स को सुखा करके फिर प्रिजर्व करते हैं, समझा। तो ये टैक्सीडर्मी कहलाती है। आप देख सकते हो म्यूजियम कुछ इस तरीके से दिखता है, आप घूमने जा सकते हो। देखो यहाँ पे बढ़िया एकदम, देखो सुखाए हुए ऑर्गेनिज्म सब यहाँ पे रखे होते हैं, तो आप एक बार घूमने जाओगे तो ही आपको अच्छे से समझेगा। अब बात करते हैं जूलॉजिकल पार्क की। जूलॉजिकल पार्क एग्जैक्टली क्या होता है, ये एक ऐसा प्लेस ऑफ इंटरेस्ट है फॉर the common man, जहां पे बहुत सारे शेर, चीता, भालू, गेंडा <laughs> बहुत सारे लोग वहां पे होते हैं, ठीक है। तो हमारे लिए तो भाई कॉमन इंसान के लिए घूमना, हाँ बाबू देखो शेर है उधर, <laughs> उसके अंदर वो गेंडा है, हाँ वो देखो बर्ड, वो फ्लेमिंगो बर्ड दिख रहा है, ये दुनियादारी हम देखते हैं। बट एक रिसर्चर के लिए वो बहुत क्रूशियल जगह होती है, जहां पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिजम्स, जहां पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट एनिमल्स आपको मिल जाते हैं, और वहां पे आप जाके वाइल्ड एनिमल्स के बारे में स्टडी कर सकते हो। बहुत ही खतरनाक जंगली जानवरों को, वाइल्ड एनिमल को कैप्टिविटी में रखते हैं। कैप्टिविटी में, कैप्टिविटी मतलब जेल के अंदर, बट जेल के अंदर ऐसी सिचुएशन बनाई जाती है कि जैसा वो जंगल में ही हो, मतलब जैसा वो वाइल्ड एनिमल का एनवायरनमेंट होता है ना रहने का, वैसा ही एनवायरनमेंट कैप्टिविटी के अंदर बनाया जाता है, और फिर जू के अंदर सब लोग रहते हैं। ये जो जूलॉजिकल पार्क को बेसिकली हम जू भी कहते हैं, जिसे आप जू कहते हो। तो यहाँ पे बहुत सारे जानवर होते हैं जिन जानवरों को हम कैप्टिविटी में रखते हैं और प्रॉपर प्लेस में इन्हें रखते हैं हम लोग। इस बात को आपको जान के रखना है। समझ में आई मेरी बातें, मैं क्या बोल रहा हूँ? हाँ ठीक है। तो एक कॉमन मैन के लिए ये नॉर्मल जू है, बट एक रिसर्चर, एक जिसे टैक्सोनॉमिकल एड्स चाहिए, यानी कि इंफॉर्मेशन, टैक्सोनॉमिकल एड्स जब जब भी बोलता हूँ ना तो ये इंफॉर्मेशन होती है, डेटा। तो जब जब इनको डेटा चाहिए अबाउट the organism और अबाउट the plant, तो वो वहां पे जाके सारी इंफॉर्मेशन ले सकता है। अब मान लो कोई कैप्टिविटी के अंदर एक शेर रख दिया, तो शेर की इंफॉर्मेशन तो बगल में लिखी होगी ना कि कौन सी वैरायटी का शेर है, किधर का है, कौन सी दुनिया में रहता था, <laughs> कौन सी जगह में, अमेरिकन है कि अपने सुंदरबन का है, किधर का है, है ना। तो ये हम पता कर सकते हैं। तो ये जूलॉजिकल पार्क के अंदर ऐसा होता है। अब हमारा एक नेचुरलिस्ट क्या करेगा, नेचुरलिस्ट जो स्टडी करता है अबाउट the organisms, वो जाएगा, can study the habits and behaviour of that animal. अब शेर के बारे में पढ़ना है तो उसका शेर की हैबिट क्या है, उसके कैरेक्टर क्या है, उसका बिहेवियर क्या है, वो इजीली हम जाके जू में पढ़ सकते हैं। बट एक नॉर्मल कॉमन मैन के लिए तो एक पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है एंड नथिंग, ठीक है। तो ये सबके पॉइंट ऑफ व्यू से जू वगैरह बनाए जाते हैं। आपको पता होगा बहुत सारे जू में, यानी जूलॉजिकल पार्क में दो चीजें होती हैं, एक होता है फ्लोरा, एक होता है फौना। फ्लोरा एंड फौना आपने नाम भी सुना होगा। What is the meaning of flora? Flora एक प्लांट की लाइफ है जिसको एक प्रॉपर पर्टिकुलर टाइम में हम उसको ग्रो करवाते हैं।
Flora is related to plant and fauna is related to animals. यानी कि एनिमल्स का प्रिजर्वेशन, एनिमल्स की growth is nothing but fauna. And what is flora? Flora is nothing but totally related to plants, यानी प्लांट का ग्रोथ एंड प्लांट का प्रिजर्वेशन, ये सब फॉना हमारा यहाँ पे फ्लोरा कहलाता है। और फॉना मतलब एनिमल्स। आप यहाँ पे देख सकते हो एक प्राणी संग्रहालय इंदौर जू, ये इंदौर का है, मेरे इधर का है। I am from MP, I am living in Mumbai but I am from MP Madhya Pradesh, जहाँ पे इंदौर मेरे यहाँ का है। तो यहाँ पे ये प्राणी संग्रहालय आपकी बुक में दिया हुआ है। आप Mumbai में भी आओगे, नेशनल पार्क है Mumbai में, है ना, संजय गांधी नेशनल पार्क, वहां पर भी है, बट वो जू नहीं है। अब Mumbai में जू मर गया है, मतलब जू अच्छा ही नहीं है, और जू है भी तो वहाँ जानवर ही नहीं है, सिर्फ कैप्टिविटी है, वहाँ जानवर ही नहीं है, तो घूम के कोई फायदा ही नहीं है। तो आउट ऑफ Mumbai घूम के आओ तो मजा लगता है, ठीक है। तो ये हमने जूलॉजिकल पार्क के बारे में समझ लिया। अपना मेन एम समझा ना कि टेक्सोनॉमिकल इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलती है, जूलॉजिकल पार्क, हर्बेरियम, म्यूजियम, इन सब से हमको टेक्सोनॉमिकल इंफॉर्मेशन मिलती है। इतना छोटी सी बात है, और क्या। अब आगे बढ़ते हैं, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी या बायोडाइवर्सिटी पार्क। इनमें क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है, ecological assemblage of species of self sustaining communities on degraded barren landscape. कहने का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जरा ध्यान से समझना आप लोग, बायोडाइवर्सिटी पार्क क्या होता है। देखो, आप म्यूजियम में जाओगे, आपको नॉर्मल स्टफ्ड स्पेसिमेन मिलेंगे, प्रिजर्व्ड स्पेसिमेन मिलेंगे। हर्बेरियम में जाओगे, वहां पे सूखे हुए प्लांट मिलेंगे और उसको प्रिजर्वर लेबलिंग होगी। अगर आप अभी जूलॉजिकल पार्क में जाओगे तो वहां पे जिंदा ऑर्गेनिज्म मिलेंगे, लेकिन कैप्टिविटी में मिलेंगे। इन्फॉर्मेशन आप बिहेवियर को जान सकते हो किसी भी एनिमल की। बट इन बायोडाइवर्सिटी पार्क क्या होता है कि इस पार्क के अंदर डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज के प्लांट, अलग अलग कंट्रीज से मिले हुए, अलग अलग देशों के अलग अलग वैरायटीज वाले प्लांट, अलग अलग स्पेसीज वाले ऑर्गेनिजम्स, इनके सिस्टम मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बायोडाइवर्सिटी पार्क में जाते हो तो अगर आप ह्यूमन बीइंग को ढूंढते हो तो आपको पता है नियंदरथल, क्रो मैग्नन मैन इंसान हुआ करते थे। तो मे बी, शायद कह रहा हूं, मैं गया नहीं हूं कभी भी, शायद अकॉर्डिंग टू this information, शायद वहां पे आपको क्रो मैग्नन मैन के इंफॉर्मेशन मिल जाए और वहीं पे इंसान की इंफॉर्मेशन भी मिल जाए। तो आप एक डिफरेंशिएट करके जान सकते हो कि आज का ह्यूमन बीइंग और पुराने जमाने का ह्यूमन बीइंग कैसे होता था। तो ये बायोडाइवर्सिटी पार्क में आपको इसकी इंफॉर्मेशन मिलती है। अब जो ये चैप्टर लिखा गया है तो ये चैप्टर भी जा जाके अपने Maharashtra board के लोग जा जाके उसको समझे होंगे, तब जाके उन्होंने सारी इस इंफॉर्मेशन को इस बुक में लिखा है। सब लोग स्टडी करते हैं, अलग म्यूजियम में, बोटेनिकल गार्डन में, सब जगह जाके सब सर्च करते हैं, समझा। तो यानी कि इकोलॉजिकल असेंबलीज ऑफ स्पेसीज, अलग अलग स्पेसीज को असेंबल करके then उसको बायोलॉजिकल या बायोडाइवर्सिटी पार्क में रखते हैं और उसी के अलग अलग वैरायटी को हम लोग उसके इवोल्यूशन को समझ सकते हैं इन दी बायोडाइवर्सिटी पार्क। ये इंफॉर्मेशन थी। एग्जाम्पल के लिए बता दूं कि late Uttamrao Patil biodiversity park Gureghar Mahabaleshwar में एक प्रेजेंट है, जो बहुत ही बेस्ट है, finest biodiversity plant in the world. Mahabaleshwar में एक बहुत ही बड़ा सा उत्तमराव पाटिल बायोडाइवर्सिटी पार्क है, जहां पे आप एकदम मतलब बेस्ट मॉडल है कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल हेरिटेज का।
मतलब अर्बन लैंडस्केप में। आज के नए जमाने में पुराने जमाने के सारे ऑर्गेनिजम्स, पुराने जमाने के सारे डाइवर्सिटी चीजों को, डाइवर्स या वैरायटीज ऑफ ऑर्गेनिजम्स को स्टोर करके रखा गया है। आप जाके मस्त स्टडी कर सकते हो, जाना कभी घूमने यहाँ पे, मजा आएगा। एंड लास्ट टॉपिक है हमारा key. What is key? Key K E by, चाबी की बात नहीं करो, ताले की चाबी की बात नहीं करो। What is key? की यहाँ पे कहलाता है कि एक ऐसी टेक्सोनॉमिकल एड यानी इंफॉर्मेशन जो क्लासीफाई कर सकती हो प्लांट को और एनिमल को। फॉर एग्जाम्पल की एक ऐसी इंफॉर्मेशन है, एक ऐसी टेक्सोनॉमिकल एड है जो एक प्लांट को और एक एनिमल को क्लासीफाई कर सकती हो, यानी कि key is the taxonomical aid which can classify plant and animal. For example aid क्या है पता है ना, इंफॉर्मेशन एंड डेटा। तो एक ऐसी जानकारी जो एक ह्यूमन बीइंग को और एक प्लांट को क्लासीफाई कर सकती हो कि हाँ एक जानकारी, जैसे कि अगर मैं जानकारी की बात करूं तो पेड़ हमारे हरे भरे होते हैं, पत्तियां होती हैं, उनकी स्टेम होती है, प्लांट बड़े होते हैं, ये एक इंफॉर्मेशन हो गई। इंसान छोटा होता है, दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं, दो आंखें होती हैं, तो ये एक ह्यूमन बीइंग की इंफॉर्मेशन हो गई। तो ये दोनों इंफॉर्मेशन से हम क्लासीफाई कर सकते हैं कि हाँ ये प्लांट है और ये एनिमल है। एनिमल का अपना इंफॉर्मेशन, प्लांट का अपना information. So this is the key by which we can differentiate the plant and animal. इस बात को समझना। इसके लिए हम कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को ढूंढते हैं। What is contrasting character? Contrasting मतलब अपोजिट कैरेक्टर्स। जैसे कि अगर प्लांट है तो प्लांट हरा भरा होगा, बड़ा होगा, मोटा होगा और ट्रीज के अंदर रूट्स होंगे। तो इसी के अपोजिट क्या होगा? तो इंसानों के अंदर दो पैर होते हैं, वो चल सकता है, मूव कर सकता है, but plant can not move. तो ये एक दूसरे के कॉन्ट्रास्टिंग हो गया ना कि human being can move, plant can not move. तो ये कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर हो गया, यानी this is the contrasting character. तो यही है की। तो इसके बारे में मैंने आपको सब यहाँ पे बता दिया है। अब आपको बता दूं कि कुछ कुछ प्लांट होते हैं जो रिजर्व किए जाते हैं, प्रिजर्व किए जाते हैं, मतलब सैक्रेड के नाम से। जैसे कि एक प्लांट है, इसमें भूत या भगवान रहते हैं, तो वो प्लांट को हम सैक्रेड ग्रुप्स कहते हैं, सैक्रेड ग्रुप्स। उन प्लांट को रिजर्वेशन मिला है बाय IUCN, international, कुछ तो इसका फुल फॉर्म है, कंजर्वेशन ऑफ नेचर जो भी है, <laughs> I don't know, International Union of Conservation of Nature, I think यही इसका फुल फॉर्म है, I think, ठीक है। तो इसी के अंदर इसको प्रिजर्व किया जाता है ऐसे सैक्रेड ग्रुप्स को। तो ये सब आपको समझ के रखना था। तो यहां से my dear खत्म हो गया हमारा चैप्टर, और आपके प्रशांत भैया ने आपको सब पढ़ा दिया। मेरा नाम था mister Prashant Tiwari. Thank you so much for watching this video. आपको ये चैप्टर अच्छा लगा हो तो सबको शेयर कर देना। ये चैप्टर बहुत ही आसान था और बहुत ही मज़ेदार था। अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो भी कर सकते हो, अगर आप लोग चाहो तो। इसकी नोट्स मैं टेलीग्राम में दे दूंगा। कमेंट बॉक्स में बताना वीडियो कैसी लगी, लाइक कर देना, शेयर कर देना सभी फ्रेंड में। मिलेंगे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, bye to all of you.